नमस्कार, मैं हूं नीरज मेहरा और आप देख रहे हैं A1TV का खास कार्यक्रम मुद्दा है गरम। मुद्दा गरम में बात करेंगे हम बगावतों का मौसम। चुनाव स्टार्ट हो चुके हैं और नामांकन चल रहा है, कल आखिरी दिन है। इससे पूर्व पूरे राजस्थान में चाहे बीजेपी हो, कांग्रेस हो या दूसरी कोई पार्टियां, सभी में बगावत का दौर चल रहा है। जिसे भी पार्टी का टिकट नहीं मिल रहा है वो पार्टी पर आरोप प्रत्यारोप लगाकर पार्टी से किनारा कर रहे हैं, दूसरी पार्टी ज्वाइन कर रहे हैं और फिर उससे चुनाव लड़ रहे हैं। और जिनको टिकट नहीं मिल रहे हैं वो निर्दलीय भी ताल ठोक रहे हैं। तो यूं कह सकते हैं कि चुनाव आते हैं, लोगों की, नेताओं की निष्ठाएं जो है खत्म हो जाती है। उनका रिश्ता पॉलिटिकल पार्टियों से, राजनीतिक दलों से सिर्फ टिकट तक ही रहता है। जब टिकट नहीं मिलता है तो फिर वही उसी पार्टी के नेता, उसी पार्टी का झंडा और उसी पार्टी की रीतियां और नीतियां सब बुरे लगने लगते हैं। और राजनीतिक पार्टियां भी अपने फायदे के लिए सारे नीतियों को, सिद्धांतों को ताक पर रखकर ऐसे ही नेताओं को अवसर देती है। हालांकि इस तरह के दल बदलू नेताओं के चलते जो कार्यकर्ता होते हैं पार्टी के, जो वर्षों से पार्टी की जुड़े रहते हैं, सेवा करते हैं, उम्मीद में जीते हैं कि इस बार नहीं तो इस बार, इस बार नहीं तो उस बार, और उसी उम्मीद में वो उनकी उम्र पूरी हो जाती है। लेकिन दल बदलों के चलते कई बार उनका हक मारा जाता है। इन्हीं सब बातों पर चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ रहे हैं सुरेंद्र लांबा जी है, कांग्रेस नेता। सुरेंद्र जी, आपका स्वागत है। SHEEL DHABHAI जी हैं, बीजेपी नेता। शील जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सुरेंद्र जी, बिल्कुल कांग्रेस बीजेपी दोनों की ही टिकट बंटवारा हो चुका है, कुछ सीटें बाकी है जिन पर फैसला जल्दी हो जाएगा। लेकिन जिस तरह की बगावत खुलकर सामने आ रही है, क्या कहते हैं आप, क्या कहना चाहेंगे इसको? क्या इस बगावत को, क्या ये एक स्वाभाविक प्रक्रिया होती है? क्योंकि वैसे तो मैंने देखा वर्षों से चला आ रहा है, ये नई बात नहीं है, लेकिन इस बार कांग्रेस में कुछ ज़्यादा कॉन्फिडेंस है, तो, तो टिकटार्थी भी ज़्यादा थे, दावेदार भी ज़्यादा थे, तो बगावत भी स्वाभाविक है।
निश्चित रूप से नीरज जी, जब इतना बड़ा परिवार होता है और राजस्थान के संदर्भ में और कांग्रेस के संदर्भ में जब बात करें तो जो पिछला पांच साल जब हम विपक्ष में रहे तो हमारे जो कार्यकर्ता थे, हम लोगों ने जो हमारे पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष है सचिन पायलट जी ने जब कमान संभाली तो उन्होंने राजस्थान के जो हमारे कार्यकर्ता है उन सबको भरोसा दिलाया था कि हम पांच साल, हमें पांच साल जनता के लिए संघर्ष करना चाहिए। और जिस प्रकार का कुशासन पिछले पांच साल में रहा, किसान, मजदूर, व्यापारी, छात्र, हर वर्ग परेशान रहा, चाहे वो महंगाई बढ़ने से लेके हो, चाहे जो इन्होंने रोजगार के वादे दिए थे उस पर खरे नहीं उतरने से हो, चाहे किसानों के जो सब्सिडी है वो खत्म करने की हो, चाहे जो हमारी पिछली सरकार थी अशोक गहलोत जी की, उसमें जो पब्लिक वेलफेयर की स्कीम जो लागू की गई थी उनको बंद करने के बाद जो राजस्थान में हालात पैदा किए हुए थे, इस प्रकार जिन लोगों ने संघर्ष किया तो पायलट साहब ने एक वादा किया था कि भी हम लोग जो लोग संघर्ष करेंगे पाँच साल, उनको संपूर्ण रूप से जो आगे, आगे अगर हमारी पार्टी आती है, राजस्थान की जनता हमें मौका देती है, तो उन सब की भागीदारी उसमें रहेगी।
राहुल जी ने कहा था पैरासूट के धागे काट देंगे, रस्सा काट देंगे।
क्योंकि क्योंकि नीरज जी, मैं आपकी आपकी बात, आपकी आपके सवाल का भी जवाब दूँगा।
जी,
तो जिन लोगों ने संघर्ष किया, और संघर्ष करने वाले मात्र 200 लोग नहीं थे, वो संघर्ष करने वाले 2 लाख से भी ज्यादा लोग होंगे। लेकिन यहाँ बात ये आती है कि 200 विधानसभा क्षेत्र है और संघर्ष करने वाले लोग ज्यादा है, कार्यकर्ताओं की बड़ी फौज है, और सभी पार्टियों में, हमारी पार्टी में भी और अन्य पार्टियों में भी सब लोग टिकट मांगते हैं, उसके लिए प्रयास करते हैं, और जब ये जिस चीज के प्रयास करते हैं और वो प्राप्त नहीं होती तो एक बार ये गुस्सा मान लीजिए या उनकी भावना के साथ तो ऐसा लगता ही है कि भी हमें मिलनी चाहिए थी। लेकिन मैं आपको विश्वास दिलाऊं, कांग्रेस पार्टी की जैसी परंपरा रही है कि कांग्रेस पार्टी अपने कार्यकर्ताओं का हमेशा सम्मान करती है। पिछली जब हमारी सरकार थी तो जिन लोगों को जो जो लोग थे जिनकी टिकट कटी थी, उन लोगों को पार्टी ने, जिन लोगों ने पार्टी का साथ दिया और पार्टी को जो जिन लोगों को टिकट दी गई उन लोगों को चुनाव जिताने का काम किया, उनको नीरज जी डायरेक्ट निकाय के चुनाव की व्यवस्था की थी। उस उस डायरेक्ट निकाय के चुनाव में काफी कार्यकर्ताओं को मौका मिला और वो आगे बढ़े।
तो आपको लगता है सुरेंद्र जी की जो पार्टी जिनको टिकट नहीं मिला है, जो कार्यकर्ता दावेदार थे, उनको कहीं ना कहीं एडजस्ट किया जाएगा? SHEEL DHABHAI जी, कई मंत्रियों ने इस्तीफे दे दिए हैं, निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया, उनमें सुरेंद्र गोयल है, इसके अलावा अभी हेम सिंह भड़ाना जी का नाम भी सामने आ रहा है कि वो भी शायद निर्दलीय ताल ठोक सकते हैं। कई लोग हैं, सांसद, मौजूदा सांसद पार्टी छोड़ के दूसरी पार्टी में चले गए, दूसरे उम्मीदवार बन गए। जिन नेताओं के पीछे कार्यकर्ता भागता है, जब उनके नेता ही इस तरह पार्टियों को टाटा बाय बाय कर देते हैं तो उन कार्यकर्ताओं के दिल पर कैसा असर पड़ता है वो आपको जानकारी में होगा। भारतीय जनता पार्टी कार्यालय में जैसे रामकिशोर सैनी ने जैसे ही कांग्रेस छोड़कर बीजेपी ज्वाइन की तो एक कार्यकर्ता ने आत्महत्या तक का प्रयास किया। तो आप समझ सकती हैं कार्यकर्ताओं का दर्द, फिर नेता क्यों नहीं समझते कार्यकर्ताओं का दर्द? क्या सिर्फ उनके लिए टिकट ही सब कुछ होता है?
नहीं, देखिए नीरज जी, जब भी कोई व्यक्ति राजनीति में आता है तो वो कहीं ना कहीं उसको मंशा ये पाल के आता है कि उसको अवसर मिले, वो एमपी बने, एमएलए बने, और पाँच साल अगर सरकार सत्ता में नहीं होती है तो वो काम करता है। लेकिन जब परिणाम उसके अनुरूप नहीं आता तो एक स्वाभाविक प्रतिक्रिया होती है, मन में नाराजगी होती है, कुंठा भी होती है, और उसी का परिणाम बाहर निकल के आता है। जैसा भी आपने जिक्र किया कि बांदीकुई के कार्यकर्ता ने आत्महत्या का प्रयास किया, तो उनको भी लगता था, वो भी कार्यकर्ता है, उनको भी ये लगा था कि इतने समय से काम कर रहे हैं तो हमें टिकट मिलना चाहिए। लेकिन टिकट के कुछ मायने अलग होते हैं, टिकट के समीकरण कुछ अलग होते हैं, वहाँ जनता की जो डिमांड होती है वो व्यक्ति की किस रूप में वहाँ पर उतारा जाए, ये सारे समीकरण अलग हो जाते हैं और वो कार्यकर्ता उस श्रेणी में फिट नहीं बैठता है। तो जब टिकट नहीं मिलता है तो ये कुंठाएं बाहर निकलती है। यही परिस्थिति नेताओं के साथ भी है, जैसे कि आप अभी नाम बता रहे थे मंत्रियों के, ये मैं कह रही हूँ तत्काल प्रतिक्रिया है, अब वो नॉमिनेशन भी कर सकते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी जब उनको समझाएगी, उनसे बातचीत करेगी तो निश्चित तौर पर वो कूल डाउन होंगे। और आप जब देखेंगे कि जब नॉमिनेशन वापस लेने की तारीख आएगी तो ज्यादातर मैं तो कहती हूँ 99% जितने जिन्होंने ताल ठोक रहे हैं वो वापस अपना नामांकन ले लेंगे।
बिल्कुल SHEEL DHABHAI जी को विश्वास है कि ये तत्कालिक प्रतिक्रिया होती है और नेता समझाइश के बाद शायद समझ जाएंगे और अपने मूल घर लौट आएंगे। लांबा जी, कांग्रेस पार्टी में भी जब से टिकटों का बंटवारा हुआ है, Jaipur से लेकर जोधपुर तक, बाड़मेर से लेकर जैसलमेर तक, सभी जगह विरोध जारी है। नेताओं के समर्थक कांग्रेस पार्टी मुख्यालय पर भी लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। दिल्ली तक पहुंचकर लोगों ने अपनी नाराजगी व्यक्त की है। क्या लगता है ये बगावत थम जाएगी या बगावत और ज्यादा बढ़ेगी?
बिल्कुल नीरज जी, देश में डेमोक्रेसी का सिस्टम है और डेमोक्रेसी में हर हर आदमी को, हर कार्यकर्ता को अपनी बात रखने का अधिकार है। लेकिन मैं आपको विश्वास दिला दूं कि जो बगावत की जिसकी आप बात कर रहे हैं, वो मैं ये तो नहीं कह सकता कि जीरो परसेंट हमारी पार्टी में होगी। जो लोग नाराज है या उनके वो चाहते हैं, उनको लगता है कि टिकट वितरण कुछ सीटों पे, जैसे एक सौ चौरासी के लगभग सीट डिक्लेयर हो गई तो पांच सात सीटों पे ऐसी बात आ रही है, तो उन लोगों को सबको, एक परिवार है, इतना बड़ा परिवार है, परिवार के प्रमुख लोग, अभी ये सोलह सीट और डिक्लेयर हो जाए, उनको सब हमारे सीनियर नेता बैठ करके बताएंगे, क्योंकि हमें एक कुशासन के खिलाफ लड़ना है। सवाल इस बात का नहीं है कि कोई ये जरूरी नहीं है कि जो दो सौ लोग चुनाव लड़ रहे हैं वही महत्वपूर्ण है।
बिल्कुल सर, आपने लांबा जी का कुशासन के खिलाफ लड़ना, लेकिन जब अपने ही लोगों की उपेक्षा की जाती है और गैरों के गले में जब माला डाल दी जाती है तो कार्यकर्ताओं का गुस्सा लाजमी है। SHEEL DHABHAI जी, आपको लगता है जो जिस तरह की नाराजगी बढ़ रही है वो उसको आप कंट्रोल कर पाएंगी आपकी पार्टी?
नहीं, बिल्कुल, जो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करता है वो उसके रीति नीति सिद्धांतों में और उसकी जो सिद्धांत है उन पर कमिटमेंट लेकर वो ज्वाइन करता है। तो हमारी भारतीय जनता पार्टी में ये स्पष्ट रूप से कह दिया गया था, जब नामांकन शुरू भी नहीं हुआ था, जब राय शुमारी हो गई थी, तो ये उनसे वायदा लिया था, जितने दावेदार थे उनसे वायदा लिया था कि आप वायदा करिए, आप सब लोग बैठे हुए हैं, जिसको कमल का फूल मिलेगा आप सब उसके साथ होंगे, आपका उम्मीदवार कोई नहीं होगा, सिर्फ कमल का फूल होगा। तो जित एक मिनट, मेरी, मेरी बात सुन लीजिए, पहले मेरी बात कंप्लीट करने दो, आप सुनने दो।
SHEEL DHABHAI जी, इसी बात का सवाल है, मैं आपकी बात आ,
तो ये सबको कमिटमेंट कर दिया था और मैंने जैसा कहा कि ये तत्कालिक प्रतिक्रिया है, जैसे ये कूल होगा सब वापस अपनी पार्टी में जैसे थे वो वैसे आ जाएंगे और सारे मतभेद मनभेद मिलाकर बिल्कुल बिल्कुल
बिल्कुल SHEEL DHABHAI जी, आपने कहा कि उनसे कमिटमेंट लिया था, फूल का चिन्ह होगा उसी पे सब वोट करेंगे, लेकिन जब चुनाव आते हैं टिकट नहीं मिलता तो नेताओं का गुस्सा, नाराजगी साफ तौर पर जाहिर होती है और लोग बगावत करते हैं।
पार्टियों में ने, ने, लोग, कार्यकर्ता, नेता वर्षों तक सेवा करते हैं। जब टिकटों का समय आता है तो उनके टिकट काट कर दूसरे लोगों को टिकट दे दिया जाता है, तो नेताओं की बगावत स्वाभाविक है। पार्टी चाहे कांग्रेस हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या बसपा हो या कोई और पार्टी हो, जब भी कार्यकर्ताओं की उपेक्षा होती है तब तब इस तरह की नाराजगी सामने आती है। लेकिन इस बार कुछ ज्यादा नाराजगी सामने आ रही है। कांग्रेस पार्टी के सामने लगातार एक के बाद एक कई चेहरे सामने आ रहे हैं, संयम लोढ़ा हो, बीडी कल्ला हो और कई लोग जिन्होंने जिनके टिकट कटे हैं उनके समर्थक लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। बिल्कुल, क्योंकि टिकटों के लिए तो नियम होता है, उसकी हम बात नहीं करेंगे, लेकिन फिर भी लांबा जी, आपको लगता है ये विरोध को भी दरकिनार नहीं किया जा सकता, पार्टी को इससे नुकसान होगा?
बिल्कुल नहीं किया जाएगा नीरज जी। मैंने यही बात आपको कही थी कि सोलह एक सौ चौरासी टिकट टिकट का वितरण हो चुका है और बाकी सोलह बची है और मैं भी आज नाइट तक ये हो जाए। उसके बाद जो भी हमारे लोग हैं, और ये सबसे बड़ी खासियत देखिए, मैं कल बीडी कल्ला जी का स्टेटमेंट सुन रहा था, उन्होंने कहा कि कार्यकर्ताओं में हो सकता है गुस्सा, उन्होंने खुद ने आकर के, खुद ने आकर के समझा करके कि कार्यकर्ता पार्टी के साथ रहे तो ऐसे हालात पनपेंगे नहीं।
स्वाभाविक गुस्सा हो सकता है,
ज्योति खंडेलवाल जी की भी बात हुई तो ज्योति खंडेलवाल जी ने कहा कि मैंने पद छोड़े हैं, लेकिन देखिए ये तो डेमोक्रेट, ये इसी को तो डेमोक्रेसी कहते हैं। हमारे यहाँ तानाशाही नहीं है, हमारे यहाँ हर कार्यकर्ता को बात कहने का मौका मिलता है। हमारे यहाँ सिर्फ ये नहीं है कि नरेंद्र मोदी जी अमित शाह जी वहां तय कर देंगे और यहाँ वसुंधरा जी तय कर देंगे।
आपके भी वही है, राहुल गांधी है, वहां भी आपके राहुल है।
हमारे जो सिस्टम है वो बड़ा डेमोक्रेटिक है। यही तो, यही मैं SHEEL DHABHAI जी आपको कह रहा था कि जिन एक मंत्री की आपने टिकट काट, काटी है सुरेंद्र गोयल जी को, उनको मैं सुन रहा था। सुरेंद्र गोयल जी ने ये कहा कि मेरे बारे में ये कहा जा रहा है कि मैं भ्रष्ट आदमी हूँ, तो अगर मैं भ्रष्ट आदमी हूं तो आपने अरुण चतुर्वेदी जी को गद्दा घोटाले के आरोपी को टिकट क्यों दी, कालीचरण सराफ एनआरएचएम घोटाले के आरोपी को टिकट क्यों दी, अनीता बघेल पोसार घोटाले के की आरोपी को टिकट क्यों दी, और आपके अजय सिंह किलक तो जो किसानों के टोकन का पैसा था वो टोकन का पैसा खा गया, उनको टिकट क्यों दी। और वसुंधरा जी के बारे में भी उनका कहना था कि ये तो भ्रष्टाचार की जननी है, तो उनको खुद को तो मैदान में नहीं जाना चाहिए।
बहुत बहुत गंभीर।
इस प्रकार मोदी जी भी मोदी जी भी आपने देखा राफेल का हुआ या तमाम जो, जो नोटबंदी में जो जिस प्रकार का हुआ, जीएसटी में जिस प्रकार के हालात पैदा हुए, तो इन लोगों को तो फील्ड में भी नहीं जाना चाहिए। सवाल इसी बात का उठता है, सवाल या एक एमएलए का टिकट काटी गई, हालांकि मैं ये नहीं कह रहा भी ये पार्टी का अधिकार होता है, टिकट के समय के साथ बदलती भी रहती है, लेकिन वो जब भी उसकी नीति पर सवाल उठाते हैं, कृष्णाराम जी नाई ने ये कहा कि मेरा ये कसूर था कि मैं दो साल पहले, तीन साल पहले वसुंधरा जी से मिला था और मिलके मैंने ये कहा कि गत कांग्रेस सरकार है उसने जो पब्लिक वेलफेयर के लिए जो स्कीम्स लागू की थी उन स्कीम्स को अगर मैडम अपन बंद कर रहे हैं तो उससे अपने को नुकसान होगा, जनता में हम फेस नहीं कर पाए। तो कृष्णा उन्होंने यही कहा था, मैं ये नीरज जी मात्र दस सेकंड में मेरी बात खत्म कर रहा हूं।
लेकिन सुरेंद्र जी कहीं ना कहीं बिल्कुल
तो वसुंधरा जी ने उस टाइम उनको ये कहा कि अगर आप फेस नहीं कर पाओगे तो दूसरा फेस भेज देंगे। यही कृष्णा राम जी के साथ हुआ, उनकी टिकट कट गई।
बिल्कुल आपने बहुत बड़ी बात कही है कि दूसरा फेस भेज देंगे, और यही हुआ है कि पुराने फेस बदल दिए गए लेकिन जिस तरह के आरोप नेता अब लगा रहे हैं, जब उनका टिकट कट गया, पाँच साल सत्ता के मजे लिए, और अब उनको लगता है कि इन इन जो मंत्री है उन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे, उनके टिकट नहीं कटे। जब वो खुद सत्ता में होते हैं तब सत्ता का स्वाद चखते हैं, लेकिन जब सत्ता से बाहर होते हैं, टिकट कटता है, तब इस तरह के आरोप प्रत्यारोप लगाते हैं। SHEEL DHABHAI जी, आप क्या कहेंगे जिस तरह के आरोप सीधे सीधे लगाए उन्होंने, और एक आपके मंत्री रहे हैं सुरेंद्र गोयल, उन्होंने साफ तौर पर इस तरह के पांच सात मंत्रियों पर आरोप लगाए, भ्रष्टाचार के आरोप लगाए, खुद मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे तक पे आरोप लगा दिए, कितना गंभीर मानती है आप लोग?
नहीं देखिए, ये सब जो कहना चाहिए कि उनकी टिकट कटने की वजह से उन्होंने बिल्कुल भावावेश में आके इस प्रकार के आरोप लगाए हैं, लेकिन वो खुद भी इस बात को जानते हैं, राजस्थान जानता है कि आज तक किसी भी नेता पर भ्रष्टाचार के आरोप नहीं लगे हैं।
SHEEL DHABHAI जी, किरोड़ी लाल मीणा की तो टिकट नहीं कटी, उनकी तो वाइफ को टिकट मिली है, वो तो आपके पार्टी के सांसद है। किरोड़ी लाल जी मीणा ने नवंबर 2017 में रैली करके ये कहा था कि बजरी खनन में वसुंधरा राजे बीस हजार करोड़ रुपए, किरोड़ी लाल मीणा आपकी पार्टी के सांसद है ना, उनकी वाइफ उनकी वाइफ को आपकी पार्टी से टिकट मिला है ना, उन्होंने वसुंधरा जी पर बीस हजार करोड़ रुपए का बजरी खनन में आरोप लगाया।
इनकी जो भ्रष्टाचार, इनकी जो सरकार की थी, वो वो कह रहे हैं ना, वो सिर्फ अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए जब उसके बाहर होते हैं तो आरोप लगाते हैं, जब पार्टी में आके कोई आरोप नहीं लगाता है। फिर क्यों आ गए वो? अगर ऐसा था तो इसमें क्यों आए वो?
उन्होंने कहा दस हजार करोड़ रुपए का, ये ये सोचना आपका सवाल है, दस हजार करोड़ रुपए का उनके बेटे पे बे, बेटे पे आरोप है, तो वो आपकी पार्टी के आपकी पार्टी के और एमपी एमपी ये कह रहे हैं।
आगे चल के वसुंधरा जी उनको लेने नहीं गई थी, वो इसमें आना चाह रहे थे, बार बार रिक्वेस्ट कर रहे थे, वो दबाव बना रहे थे। ये सब स्वार्थ था बस है, वो निकल के गए स्वार्थ की वजह से आए, तो वो स्वार्थ की वजह से आए वो यहाँ पर।
मेरा कहने मैं मैं ये आपका अधिकार है, ये हमारी पार्टी के भी नेताओं का अधिकार है कि वो किसको टिकट दे, लेकिन वो लोग इस बात पे सवाल उठा रहे हैं कि अगर भ्रष्टाचार पे टिकट काटी जा रही है तो वसुंधरा जी की भी टिकट कटनी चाहिए।
ये किसी भ्रष्टाचार किस कहाँ साबित हुआ? मैंने कहा ना, गुस्से में कुछ भी कह दीजिए। आज जिनके टिकट कटे नहीं, जिनके जो टिकट कटे हैं वो उनकी जो
कैसे साबित नहीं हुआ? आपने नोटबंदी की, जिस आपका आपका जो तड़ीपार राष्ट्रीय
लेकिन
रिपोर्ट है,
अध्यक्ष है अमित शाह जी, वो जिस बैंक के
लेकिन SHEEL DHABHAI जी,
उनकी जो रिपोर्ट है, रिपोर्ट के आधार पर
चेयरमैन है, वह साढ़े सात सौ करोड़ रुपए,
लेकिन
वहां के
साढ़े साढ़े सात सौ
SHEEL DHABHAI जी,
कार्यकर्ताओं की
करोड़ रुपए ब्लैक मनी
सुरेंद्र जी,
नाराजगी
व्हाइट कर दी गई।
जब इतने गंभीर आरोप लगा रहा कोई आदमी, सुरेंद्र जी, कोई आदमी इतने गंभीर आरोप लगा रहा, उसके बावजूद पार्टी की तरफ से किसी तरह का खंडन नहीं किया जाना, यह भी बड़ी बात है।
और क्या आरोप चाहिए? राफेल का पैंतालीस हजार करोड़ रुपए का देख रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट ने सवाल उठाया है।
जब इस तरह के गंभीर आरोप लगा रहा कोई व्यक्ति, निर्दलीय चुनाव लड़ने की बात कह दी, छह छह सात सात मंत्रियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगा दिए, खुद मुख्यमंत्री पर भ्रष्टाचार का आरोप लगा दिया, उसके बावजूद आज तक पार्टी की ओर से किसी तरह का बयान जारी नहीं हुआ। क्या उनको पार्टी से निष्कासित कर रहे हैं, क्या कार्रवाई कर रहे हैं, कुछ तय किया है?
नहीं। देखिए नीरज जी, मैंने पहले भी कहा कि वो गुस्से में जब टिकट कटा है तो वो कुछ भी बोल रहे हैं, लेकिन टिकट कटने का आधार मैं जो बता रही हूँ आपको, वो वहाँ की जो रायशुमारी है, जो सर्वे करा है, सेंटर से सर्वे हुआ है, यहाँ से सर्वे हुआ है, संगठन की तरफ से सर्वे हुआ है, जब सर्वे में नेगेटिव रिपोर्ट आई है उन्हीं मंत्रियों के टिकट काटे गए हैं और टिकट नहीं मिलने पर कोई भी करने की जो सारी प्रतिक्रिया हुई है वो उसके तहत वो गुस्से में हमने कुशासन नहीं चलाया, हमने इसको राजस्थान को ऊँचे ले गए।
नेगेटिव रिपोर्ट है उनकी तो होगी, आपकी पार्टी की जो नीतियां रही है पांच साल में जो आपने राजस्थान में चलाया है। क्राइम में क्राइम में आप चाहे महिला क्राइम हो एस टी एस सी पे क्राइम हो, चाहे कोई भी क्राइम हो, वो अव्वल दर्जा आपने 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 स्थान पाया है।
शिक्षा में, जिस शिक्षा में आपने सत्यानाश कर दिया था, आज दूसरे नंबर पर राजस्थान आ गया शिक्षा में।
दाभाई जी जो हाँ भाई
आपने शिक्षा का स्तर खत्म कर दिया था, सारे स्कूलों में सारे टीचर्स का कैरियर खत्म कर दिया था, बच्चों का भविष्य खत्म कर दिया
सताईस हजार सताईस हजार स्कूल बंद कर दिया आपने आप आपने रिजर्व कैटेगरी की जो स्कॉलरशिप मिलती थी वो
राजकुमार रिणवा,
था।
बंद कर दी।
मंत्री राजकुमार रिणवा ने भी बगावत की है। आपको बता दें, राजकुमार रिणवा पहला चुनाव निर्दलीय जीत कर आए थे। वो पहले उन्होंने क्योंकि कांग्रेस के थे, वो कांग्रेस से टिकट मांगा, कांग्रेस से टिकट नहीं दिया, वो निर्दलीय चुनाव जीत कर आए। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया।
बिल्कुल मैं मैं इस पे नीरज जी अपनी बात रखना चाहूँगा।
और
राजकुमार जी रिणवा ने जो बात कही है, राजकुमार जी रिणवा ने अपने टिकट कटने का जो कारण बताया वो ये बताया कि वसुंधरा राजे जी जो खनन घोटाला था राजस्थान में वो कर रही थी, सचिन पायलट के नेतृत्व में राजस्थान के कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने एक संघर्ष किया और पैंतालीस हजार करोड़ बोले जब तो रद्द हुआ ना, बोले मैं, मैं यही कह रहा हूं मैडम, जब जब पायलट साहब ने संघर्ष किया तभी तो वो रद्द हुआ ना।
जब क्यों नहीं बोले मंत्री थे, जब क्यों नहीं बोले? किसी ने नहीं बोला।
राजस्थान की जनता की गाड़ी पैंतालीस हजार करोड़ रुपए की कमाई जो आपका अवैध खनन जो वो रहा था
तो सुरेंद्र जी आप नहीं मानते हो,
नहीं तो हमने,
वो रद्द किया। मैं
खुद दोषी नहीं रहे
उन्होंने
यही कह
होंगे।
किया ना, हमने जो
वो वो यही कह रहे हैं,
सुरेंद्र जी,
अधिकारी अपराधी साबित हुए उनको सस्पेंड करा, उन पे केस चलाया, उन पे जेल में चले गए वो।
राजकुमार रिणवा जी ये कह रहे हैं कि उसकी उसकी जो टेक्निकल सिस्टम है उसमें मैं वसुंधरा जी का साथ नहीं दे पाया।
भ्रष्टाचार तो किसी हाल में बर्दाश्त ही नहीं किया हमने, कार्रवाई की है जिस अफसर की वजह से हुए वो
वसुंधरा जी ने कहा कि तेरी वजह से ये घोटाले का खुलासा हो गया। वसुंधरा जी ने रिणवा जी पे ये गुस्सा निकाला कि तेरी वजह से इस घोटाले का खुलासा हो गया और उसके तुरंत बाद, उस घोटाले के तुरंत बाद उनको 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 उस पद
नहीं, कौन सा घोटाला, अगर घोटाला सामने आए तो अधिकारियों के खिलाफ
मंत्री पद से हटा
से हटा दिया
कार्रवाई
दिया गया
गया था।
की ना, हमने
उनको।
उनको छोटा देवस्थान विभाग का देवस्थान विभाग का चेयरमैन वो
कार्रवाई की ना,
सुरेंद्र जी, आप कहना चाहेंगे कि कहीं ना कहीं जो उनकी भागीदारी नहीं रही तब उनको मंत्री पद से हटा दिया गया, और अब जब वो मामला और खुल सकता था तो उनका टिकट भी काट दिया गया।
मिनिस्टर बनाया गया था उनको।
सुरेंद्र जी,
बिल्कुल, ये राजकुमार जी रिणवा कांग्रेस पार्टी नहीं बोल रही, कांग्रेस पार्टी को तो जो विपक्ष में रह करके जो संघर्ष करना चाहिए था, सदन में हमारे विधायकों ने रामेश्वर डूडी जी के नेतृत्व में, सड़कों पे सचिन सचिन पायलट साहब के नेतृत्व में जो संघर्ष करना था, संघर्ष करना तो मैं आ, आ, आप आपके लिए तो जो हमारे विधायक है वही काफी है।
आए नहीं। आपके अशोक गहलोत तो आए नहीं, संघर्ष किया कहा उन्होंने, जनता की आवाज उठाई नहीं। पहले ये बताइए कितने बार अशोक गहलोत विधानसभा में आए और जनता की आवाज उठाई है उन्होंने।
अशोक गहलोत जी भी कोई चिंता मत करो।
अरे मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री कितने जो आज सब
मुख्य मुख्य
बात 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 मैं दोनों से एक सवाल जानना चाहूंगा।
मुख्यमंत्री का दावा कर रहे हैं, पूर्व मुख्यमंत्री है।
बात आरोप प्रत्यारोपों की नहीं है, मैं जानना चाहूंगा कि क्या नेताओं का सिर्फ टिकट तक ही वास्ता होता है पार्टी से?
हाँ
टिकट कट गया तो उनकी सारी जो निष्ठाएं खत्म हो जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल नीरज जी, ये ये जो
देखिए, जो अवसरवादी होते हैं वो ऐसा कर सकते हैं, और मैं समझती हूँ कि जो अब पब्लिक के सामने सब एक्सपोज हो चुका है, पब्लिक जान चुकी है कि कौन नेता है, किस स्वभाव का है, क्या उसका करेक्टर है, कैसे वो जनता की सेवा करेगा।
जी
जिस जो पार्टी जिसको माँ कहते हैं उसका सगा नहीं हुआ तो वो जनता का क्या सगा होगा, जनता उसको जवाब देगी।
बिल्कुल, बहुत बड़ी बात कही आपने। जो पार्टी का सगा नहीं हुआ, जिसे लोग अपनी माँ बताते हैं, यदि वो उसके सगे नहीं हुए तो जनता के क्या सगे होंगे। इसके बावजूद भी पार्टियां दल बदलने पर ऐसे नेताओं को टिकट देती है और जनता भी उनको वोट देती है। सुरेंद्र जी, आप कुछ कहना चाहेंगे? समय अभाव कम है।
बिल्कुल नीरज जी, मैं यही कह रहा हूं कि वो उन लोगों का काम है, लेकिन पार्टियों का जो काम है, पार्टियों का, पार्टियां इसीलिए बनी होती है, पार्टियां अपनी नीतियां निर्धारित करें और सबसे बड़ा काम होता है कि हम जिस देश और प्रदेश में जीत के आ रहे हैं उसके, उस प्रदेश के लिए हमारे लिए विकास की क्या, क्या हमारे दिमाग में है, सोच है विकास के प्रति, और उस सोच पे वो जनता से हम वादे करें, उस वादों पे खरे भी उतरे। देश में तो अमित शाह जी ने ये कह दिया कि भी हमारी जुमलेबाजी थी, राजस्थान में जो वादे किए पिछली सरकार ने वो कितने पूरे कर पाए, सवाल आज चर्चाएं उस पर होनी चाहिए।
पूरे कर दिए, 569 वादे पूरे कर दिए हमने, 600 में से 569 बात कर दिए।
वो दिखाई दे रहे हैं ना, पंद्रह लाख में एक लाख रोजगार, महंगाई महंगाई डेढ़ गुना बढ़ा दी, राजस्थान में इलेक्ट्रिसिटी के बिल चालीस परसेंट बढ़ा दिए, पानी के बिल आपने चार गुना कर दिए, और क्या विकास करोगे आप, मारोगे क्या बिल्कुल प्रदेश की जनता को?
अब देखिए महंगाई कहाँ पर देख ली। फिर राजस्थान जो आपने बीमारू देश राज्य में कर दिया था, आज राजस्थान ऊंचाई छू रहा है।
आ, आ, ये ये है आप फिर ये फिर ये बीमार बीमारू की डेफिनेशन क्या है?
जल स्वावलंबन जो योजना है आप देखिए ना, पूरे विश्व में, विश्व में नाम है उसका,
राजकोषीय घाटा तो आपने बढ़ाया है, तीन लाख करोड़, तीन लाख करोड़ कर
बिल्कुल
आप देखिए।
दिया।
SHEEL DHABHAI जी, सुरेंद्र जी, आप दोनों मुद्दा गर्म में पधारे, आप दोनों ने अपनी अपनी बात रखी, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन मैं दर्शकों को बताना चाहूंगा कि जब चुनाव का मौसम आता है तो इस तरह नेताओं में दल बदलने की जो है प्रवृत्ति है जोर पकड़ती है। जब पार्टियां टिकट काट देती है, पार्टियां टिकट नहीं देती है, तो दूसरी पार्टियों में जाना आना उनकी फितरत का, फितरत बन गई है। लेकिन जनता को भी सोचना चाहिए कि जो नेता पार्टियां बदलते हैं, दल बदलते हैं, उन पर किस तरह का भरोसा किया जाए, क्योंकि वो जब अपनी पार्टी के, अपने नीतियों के, सिद्धांतों के पक्के नहीं है तो फिर उनके पीछे भी इतना क्यों भागा जाए। लेकिन लोकतंत्र में राजनीतिक पार्टियां सत्ता वापसी के लिए जो मजबूत जनाधार वाले नेता होते हैं उनको पार्टियां बदलने पर टिकट भी देते हैं और जनता भी उनको जिताकर भेजती है। तो ये बगावत का जो मौसम है वो चुनाव में हर बार आता है, हर बार आता रहेगा। मुद्दा गर्म में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।